अपने पिता संजय गाधी पर अमरियादे टिपपणी करने की एक मामले में पीली भीत से सांसद वरुन गाधी ने एक यूवक के खिलाब मानहानी का केस दर्ज करवाया है अपने पिता संजय गाधी के खिलाब ट्विटर पर अमरियादे टिपणी करने के एक मामले में एक यूवक के खिलाब मानहानी का केस दर्ज करवाया है वरुन गाधी ने नियाले से निकलते समय मीडिया से बातचीत भी की और कहा कि मामला नियाले में है इसलिए कुछ जादा नहीं बोला जा सकता है सांसद वरुन गाधी शनिवार को दोदेवसी दोरे पर अपने लोग सवाक्षेतर पीली भीत पहुँचे थे आपको बता दे कि सनिवार को दोपहर के वक्त अचानक वरुन गाधी अपने अधिवक्ताओं के टीम के साथ पीली भीत के नियाले परिसद में पहुचे जहां SGM अभिना उत्तेवारी की कोट में पहुचकर सांसद वरुन गाधी ने अधिवक्ताओं के साथ पनारस के रहने वाले विवेक पांटे के खिलाब मान हानी का केस दायर किया है नियाले में करीब 20 मिनट बितानी के बाद सांसद वरुन गाधी बाहर निकले और मीडिया से भी बातचीत की इस दोरान वरुन गाधी ने कहा कि मैं अपने पिता के समान में हर दम तत पर खड़ा हूँ एक योग द्वारा मेरे पिता के से जुड़ी कुछ टिपणी की गई जसमें मैंने मान हानी का केस किया है मामला कोर्ट में विचारा धीन है इसलिए मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाता हूँ सांसद वरुन गाधी के कोर्ट पहुँचने की सूचना पहले ही प्रसासनिक अमले को मिल गई थी ऐसे में पिलिभीद के सदर स्टीम देवेंदर सिंग और सीओ सिटी अंशु जैन भारी पुल स्पोर्स के साथ पहले से ही कोर्ट में मौजूद थे वहीं सांसद वरुन गाधी के नियाले पहुचने से पहले उनके अधिवक्ताओं की टीम भी तैयार थी सांसद वरुन गाधी नियाले में मानहानी का मामला दायर करने के लिए अपने समर्थकों के साथ फिर से क्षेत्र में जन सभाएं करने के लिए निकल गए सांसद वरुन गादी ने पीली भीत के लौरी खेडा इलाके में तमाम गाओं के में जम समबाद कायर करम को संबोदित किया इस दोरान वरुन गादी ने इमानदारी सा राजनिती करने की बात की साथ ही जनता के बीच उन्होंने बहुत सारी बाते की इसके बाद जन सबाओं क दोरान फरियाद लेकर आए तमाम फरियादियों की शिकायत भी सुनी और अधिकारियों को शिकायत के निस्दांतरन के नर्देश दिये तो वरुन गांधी ने अपने पिता संजय गांधी को लेकर एक आमरियादे टिपणी करने वाले युवक के खिलाब कोट में मामला दर्ज करवाया है